नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे हिंदी साहित्य चैनल में। और जैसा कि आप सभी जानते हो, हम आपके लिए एक नए अध्याय के साथ प्रस्तुत होते हैं। और वैसे ही हम आज आपके लिए एक नए अध्याय के साथ प्रस्तुत हुए हैं। इस अध्याय में हम आधुनिक काल के ऊपर चर्चा करेंगे और आधुनिक काल का जो सामान्य परिचय है उससे आपको अवगत कराएँगे। तो सभी मित्रों से, सभी विद्यार्थियों से अनुरोध है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में जुड़ें और इस वीडियो का लाभ उठाएँ। यह सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है और NTA UGC NET के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। तो आइए शुरू करते हैं अपने इस अध्याय को। तो आधुनिक काल का सामान्य परिचय। तो हिंदी साहित्य का आधुनिक काल तत्कालीन राजनैतिक गतिविधियों से प्रभावित हुआ। यानी हिंदी साहित्य का आधुनिक काल जो है वो राजनैतिक गतिविधियों से प्रभावित हुआ है। इसको हिंदी साहित्य का सर्वश्रेष्ठ युग माना जा जा सकता है, जिसमें पद्य के साथ साथ गद्य, समालोचना, कहानी, नाटक व पत्रिका का भी विकास हुआ है दोस्तों। तो जैसा कि हमने जाना कि हिंदी साहित्य का जो आधुनिक काल है वह राजनैतिक गतिविधियों से प्रभावित हुआ है और हिंदी साहित्य का यह सर्वश्रेष्ठ युग माना जाता है आधुनिक काल, जिसमें पद्य के साथ साथ गद्य, समालोचना, कहानी, नाटक व पत्रिकाओं का भी विकास बड़ी तेज़ी से हमको देखने को मिलता है। आगे देखेंगे, विक्रम संवत 1800 के उपरांत भारत में अनेक यूरोपीय जातियाँ व्यापार के लिए आई। उनके संपर्क से यहाँ पाश्चात्य सभ्यता का प्रभाव पड़ना प्रारंभ हुआ। विदेशियों ने यहाँ के देसी राजाओं की पारंपरिक फूट से लाभ उठाकर अपने पैर जमाने में सफलता प्राप्त की, जिसके परिणाम स्वरूप यहाँ पर ब्रिटिश साम्राज्य ब्रिटिश साम्राज्य की स्थापना हुई। अंग्रेज़ों ने यहाँ अपने शासन कार्यों को सुचारू रूप से चलाने एवं अपने धर्म प्रचार के लिए जन साधारण की भाषा को अपनाया। इस कार्य के लिए गद्य ही अधिक उपयुक्त होता होती है। इस कारण आधुनिक युग की मुख्य विशेषता गद्य की प्रधानता रही। इस काल में होने वाले मुद्रण कला के आविष्कार ने भाषा विकास में महान भाषा विकास में महान योगदान दिया। स्वामी दयानंद सरस्वती ने भी आर्य समाज के ग्रंथों की रचना राष्ट्रभाषा हिंदी में की और अंग्रेज़ मिशन मिशनरियों ने भी अपनी प्रचार पुस्तकें हिंदी गद्य में ही छपवाई। इस तरह विभिन्न मतों के प्रचार कार्य से भी हिंदी गद्य का समुचित विकास हुआ। तो इस बिंदु में हमको ध्यान आता है कि हिंदी साहित्य जो है वो राजनैतिक गतिविधियों से प्रभावित हुआ और हिंदी साहित्य का यह आधुनिक काल जो है सर्वश्रेष्ठ युग माना जाता है, क्योंकि इसमें पद्य के साथ साथ गद्य, समालोचना, कहानी, नाटक व पत्रिकाओं का भी विकास बहुत तेज़ी से हमको देखने को मिलता है। और 1800 ईस्वी के उपरांत भारत में अनेक यूरोपीय जातियाँ व्यापार करने के लिए आई और उन, उनके संपर्क में यहाँ पाश्चात्य सभ्यता का प्रभाव बहुत तेज़ी से पड़ा। विदेशियों ने यहाँ के राजाओं की परंपरा में फूट पैदा कर और उनसे लाभ उठाकर यहाँ पर अपना जो है वो राजनीतिक प्रभाव शुरू कर दिया और यहाँ पर उन्होंने अपना शासन प्रारंभ कर दिया और यहाँ पर पूर्ण रूप से अंग्रेज़ों का राज्य हो गया और उन्होंने अपने व्यापार चलाने के लिए गद्य जो भाषा थी उसको अपनाया और उसमें अपना जो है कार्य प्रारंभ कर दिया और इसके, इस कारण आधुनिक युग की मुख्य विशेषता गद्य की प्रधानता रही, क्योंकि गद्य में बहुत तेज़ी से विकास हुआ जब अंग्रेज़ों ने गद्य को अपनी व्यापार की भाषा बनाया। इस काल में होने वाले मुद्रण कला के आविष्कार ने भाषा विकास में महान योगदान दिया और स्वामी दयानंद सरस्वती ने भी आर्य समाज के ग्रंथों की रचना राष्ट्रभाषा हिंदी में ही की।
और अंग्रेज़ मिशनरियों ने भी अपनी प्रचार पुस्तकें हिंदी गद्य में छपवाई। इस तरह विभिन्न मतों के प्रचार कार्य से भी हिंदी गद्य का समो, समुचित विकास हुआ है। तो यह सारी बातें आपको याद रखनी है। आगे बिंदु में और जानकारी प्राप्त करेंगे। तो इस काल में राष्ट्रीय भावना का भी विकास हुआ। इसके लिए श्रृंगार ब्रज भाषा की अपेक्षा खड़ी बोली उपयुक्त समझी गई। समय की प्रगति के साथ गद्य और पद्य दोनों रूपों में खड़ी बोली का पर्याप्त विकास हुआ। भारतेंदु हरिश्चंद्र तथा बाबू अयोध्या प्रसाद खत्री ने खड़ी बोली के दोनों रूपों को सुधारने में महान प्रयत्न किया। उन्होंने अपनी सर्वो सर्वतोन्मुखी प्रतिभा द्वारा हिंदी साहित्य की सम्यक संवर्धना की। इस काल के आरंभ में राजा लक्ष्मण लक्ष्मण सिंह, भारतेंदु हरिश्चंद्र, जगन्नाथ दास रत्नाकर, श्री श्रीधर पाठक, रामचंद्र शुक्ल आदि ने ब्रजभाषा में काव्य रचना की। इनके उपरांत भारतेंदु जी ने गद्य का समुचित विकास किया और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसी गद्य को प्रांजल रूप प्रदान किया। इसकी सत्य प्रेरणाओं से अन्य लेखकों और कवियों ने भी अनेक अनेक भ्रांति की काव्य रचना की। इनमें मैथिली शरण गुप्त, रामचरित्र उपाध्याय, नाथूराम शर्मा शंकर, भगवान दीन और राम नरेश त्रिपाठी, जयशंकर प्रसाद, गोपाल शरण सिंह, माखनलाल चतुर्वेदी, अनूप शर्मा, रामकुमार वर्मा, श्याम नारायण पांडे, दिनकर और सुभद्रा कुमारी चौहान, महादेवी वर्मा आदि का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के प्रभाव प्रभाव से हिंदी काव्य में भी स्वच्छंद अतुकांत छंदों का प्रचलन हुआ। तो इस बिंदु में भी हमें बहुत महत्वपूर्ण जानकारी मिली है। तो एक बार और इसका अध्याय अध्ययन कर लेते हैं। तो इस काल में राष्ट्रीय भावना का भी विकास हुआ, क्योंकि अंग्रेज़ों का राज्य था और अंग्रेज़ जो है वो गुलाम बनाकर रखना चाहते थे, तो उससे प्रभावित होकर जो है राष्ट्रीय भावना का भी विकास हमको आधुनिक काल में देखने को मिलता है। इसके लिए सिंगारी श्रृंगारी ब्रजभाषा की अपेक्षा खड़ी बोली उपयुक्त समझी गई।
समय की प्रगति के साथ गद्य और पद्य दोनों रूपों में खड़ी बोली का पर्याप्त विकास हुआ है। यानी पद्य और गद्य दोनों भाषाओं का जो है खड़ी बोली का पर्याप्त विकास हुआ है। यानी गद्य और पद्य इन दोनों से जो है खड़ी बोली का पर्याप्त विकास हुआ है। भारतेंदु हरिश्चंद्र तथा बाबू अयोध्या प्रसाद खत्री ने खड़ी बोली के दोनों रूपों को सुधारने में महान प्रयत्न किया। उन्होंने अपनी सर्वो सर्वोन्मुखी प्रतिभा द्वारा हिंदी साहित्य की सम्यक संवर्धना की और इस काल के आरंभ में राजा लक्ष्मण सिंह, भारतेंदु हरिश्चंद्र, जगन्नाथ दास रत्नाकर, श्रीधर पाठक, रामचंद्र शुक्ल आदि ने जो है ब्रजभाषा में काव्य रचना की। इनके उपरांत भारतेंदु जी ने गद्य का समुचित विकास किया और आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने इसी गद्य के प्रांजल रूप का प्रांजल रूप प्रदान किया। इसकी सत्प्रेरणा से अन्य लेखकों और कवियों ने भी अनेक अनेक भ्रांति की रच, काव्य रचना की। इनमें मैथिली शरण गुप्त, रामचरित उपाध्याय, नाथूराम शर्मा शंकर, भगवान दीन, राम नरेश त्रिपाठी, जयशंकर प्रसाद, गोपाल शरण सिंह, माखनलाल चतुर्वेदी, अन्य आदि, महादेवी वर्मा, सुभद्रा कुमारी चौहान आदि जो है कवि हुए हैं। और भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति के प्रभाव से हिंदी काव्य में भी स्वच्छंद अतुकांत छंदों का प्रचलन हुआ। तो यह महत्वपूर्ण जानकारी आपको याद रखनी है। चलिए अगले बिंदु की ओर चलते हैं। तो इस काल में गंध गद्य, निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानी, समालोचना, तुलनात्मक आलोचना, साहित्य आदि सभी रूपों का समुचित विकास हुआ। इस युग के प्रमुख साहित्यकार निम्नलिखित हैं। तो इस काल में जो है गद्य, निबंध, नाटक, उपन्यास, कहानी, समालोचना, तुलनात्मक आलोचना और साहित्य आदि सभी रूपों का समुचित विकास हुआ। इस युग के प्रमुख साहित्यकार जो हैं निम्नलिखित हैं। तो कौन कौन से हैं? तो पहला है समालोचक। तो समालोचक के अंतर्गत जो कवि आते हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो पहले हैं आचार्य द्विवेदी जी और फिर हैं पद पदम सिंह शर्मा और विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, श्याम सुंदर दास, डॉक्टर राम रतन भटनागर आदि हैं। तो यह समालोचक कवि हैं। कौन कौन से? आचार्य द्विवेदी जी, पदम सिंह शर्मा, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर रामकुमार वर्मा, श्याम सुंदर दास, डॉक्टर राम रतन भटनागर आदि जो हैं समालोचक कवि हैं। अब आते हैं कहानी लेखक, यानी जिन्होंने कहानी लिखी है आधुनिक काल के अंतर्गत, वो कौन कौन से कवि हैं? तो प्रेमचंद्र, विनोद शंकर व्यास, प्रसाद पंत गुलेरी, यानी जो है प्रेमचंद, विनोद शंकर व्यास और जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत और गुलेरी और निराला और कौशिक सुदर्शन, जैनेन्द्र, हृदयेश मुनि बुंदेली आदि। तो यह सारे कवि जो हैं वो क्या हैं? कहानी लेखक हैं जिन्होंने कहानी लिखी है। तो कौन कौन से हैं? प्रेमचंद्र हैं, विनोद शंकर व्यास हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, सुमित्रा नंदन पंत हैं और गुलेरी हैं, निराला है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, कौशिक सुदर्शन, जैनेन्द्र, हृदयेश मुनि बुंदेली आदि। अब हैं उपन्यासकार जिन्होंने उपन्यास लिखे हैं आधुनिक काल के अंतर्गत, वो कौन कौन से कवि हैं? तो प्रेमचंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, प्रसाद उग्र, हृदयेश जैनेन्द्र, भगवती चरण वर्मा, वृंदावन लाल वर्मा और गुरुदत्त। तो पहले प्रेमचंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, जयशंकर प्रसाद, उग्र, हृदयेश जैनेन्द्र, भगवती चरण वर्मा, वृंदावन लाल वर्मा, गुरुदत्त आदि। तो यह जो हैं उपन्यासकार हैं जिन्होंने आधुनिक काल के अंतर्गत उपन्यास लिखे हैं। तो यह बिंदु और बहुत ही महत्वपूर्ण है, हर बार परीक्षाओं में इससे प्रश्न बनते हैं, तो आपको याद रखना है। चलिए अब अगले बिंदु पर चर्चा करते हैं। तो अगला बिंदु हमारे सामने आ चुका है नाटककार, यानी आधुनिक काल के अंतर्गत जिन्होंने नाटक, नाटकों की रचना की वो कौन-कौन से कवि हैं? तो जयशंकर प्रसाद हैं, सेठ गोविंद दास, सेठ गोविंद दास हैं, गोविंद बल्लभ पंत हैं, लक्ष्मी नारायण मिश्र हैं, उदय शंकर भट्ट हैं और राम कुमार वर्मा हैं, जिन्होंने नाटकों की रचना आधुनिक काल के अंतर्गत की है। फिर है निबंध लेखक। तो निबंध जिन्होंने लिखे हैं आधुनिक काल के अंतर्गत, उन वो कौन कौन से कवि हैं? तो आचार्य द्विवेदी हैं, माधव प्रसाद शुक्ल हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं और बाबू श्याम सुंदर दास, पदम सिंह और अध्यापक पूर्ण सिंह। यह सारे क्या हैं? निबंधकार लेखक हैं। तो कौन कौन से? आचार्य द्विवेदी, माधव प्रसाद शुक्ल और रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर, बाबू श्याम सुंदर दास और पदम सिंह और जो हैं अध्यापक पूर्ण सिंह। तो इन्होंने निबंधों की रचना जो है वो आधुनिक काल के अंतर्गत लिखी है। तो यह आपको याद रखना है। तो ना, नाटककार कौन कौन से कवि हैं? तो जयशंकर प्रसाद, सेठ गोविंद दास, गोविंद बल्लभ पंत, लक्ष्मी नारायण मिश्र, उदय शंकर भट्ट और राम कुमार वर्मा आदि जो कवि हैं वो नाटककार हैं। और निबंधकार जो कवि हैं आचार्य द्विवेदी, माधव प्रसाद शुक्ल, रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर, बाबू श्याम सुंदर दास, पदम सिंह और अध्यापक पूर्ण सिंह। तो यह क्या है? निबंधकार लेखक हैं। अब हम आधुनिक काल यानी आधुनिक हिंदी पद्य का जो इतिहास है वो उसके ऊपर चर्चा करेंगे और उसके बारे में जानेंगे। तो आधुनिक काल 1850 से हिंदी साहित्य के इस युग को भारत में राष्ट्रीयता के बीज अंकुरित होने लगे थे। यानी आधुनिक काल 1850 से जो है हिंदी साहित्य के जो है इस युग को भारत में राष्ट्रीयता के बीज अंकुरित होने लगे थे। स्वतंत्रता संग्राम लड़ा और जीता गया, छापे खाने का आविष्कार हुआ, आवागमन के साधन आम आदमी के जीवन का हिस्सा बने, जनसंचार के विभिन्न साधनों का विकास हुआ, रेडियो, टीवी व समाचार पत्र हर घर का हिस्सा बनने बने और शिक्षा हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार हुआ। इन सब परिस्थितियों का प्रभाव हिंदी साहित्य पर अनिवार्यतः पड़ा। आधुनिक काल हिंदी पद्य साहित्य पिछली सदी में विकास के अनेक पहाड़ों से गुजरा, पड़ावों से गुजरा, जिसमें उनके विचारधाराओं का बहुत तेज़ी से विकास हुआ।
जहाँ काव्य में इसे छायावादी युग, प्रगतिवादी युग, प्रयोगवादी युग, नई कविता युग और साठोत्तरी कविता इन नामों से जाना गया। छायावाद से पहले के पद्य को भारतेंदु हरिश्चंद्र युग और महावीर प्रसाद द्विवेदी युग के दो और युगों में बांटा गया। इसके विशेष कारण भी हैं। तो इस बिंदु में कितनी महत्वपूर्ण जानकारी हमको मिली है, तो इसका स्क्रीनशॉट लेना है आपको और अपनी नोटबुक में इसमें से नोट्स बनाने हैं। तो एक बार और इसका अध्ययन कर लेते हैं। तो आधुनिक काल 1850 से हिंदी साहित्य के इस युग को भारत में राष्ट्रीयता के बीज अंकुरित होने लगे थे। स्वतंत्रता संग्राम लड़ा और जीता गया। छापे खाने का आविष्कार हुआ। आवागमन के साधन जो है आम आदमी तक पहुँचने लगे और उनका, उनके जीवन का हिस्सा बने। इस संचार के विभिन्न साधनों का विकास हुआ। रेडियो, टीवी, समाचार पत्रों आदि का बहुत तेज़ी से जो है विकास हुआ है दोस्तों। तो इस युग में रेडियो, टीवी, समाचार पत्र हर घर का हिस्सा बनने लगे और शिक्षा पर हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार हुआ। इन सब परिस्थितियों का प्रभाव हिंदी साहित्य पर अनिवार्यतः पड़ा और आधुनिक काल का हिंदी पद्य साहित्य पिछली सदी से सदी में विकास के अनेक पड़ावों से गुजरा, जिसमें अनेक विचारधाराओं का बहुत तेज़ी से विकास हुआ। जहाँ काव्य में इसे छायावादी युग, प्रगतिवादी युग, प्रयोगवादी युग, नई कविता युग और सठोत्तरी कवि कविता इन नामों से भी जाना गया। छायावाद से पहले के पद्य को भारतेंदु हरिश्चंद्र युग और महावीर प्रसाद द्विवेदी युग के दो और युगों में बांटा गया। इसके विशेष कारण जो है वो हमको देखने को मिलते हैं। तो आगे आज हम यहीं पर अपना अध्याय, अपनी वीडियो समाप्त करते हैं और आपसे आशा करते हैं कि आप हमारे चैनल को, हिंदी साहित्य चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो को लाइक व शेयर करेंगे दोस्तों। तो मुझे आशा है कि आपको हमारी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। तो इसलिए अपने दोस्तों से भी अनुरोध करें कि वो हमारे साहित्य, हिंदी साहित्य से जुड़ें और हमारे हिंदी साहित्य चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करें। दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले अध्याय में इस बिंदु से जुड़ी हुई और अधिक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।